हेलो दोस्तों, welcome to homemade recipe. तो दोस्तों, आज मैं आपको पालक की सब्ज़ी बनाने का एकदम नया तरीका शेयर करूंगी। अगर आपको पालक खाना बिल्कुल पसंद नहीं है तो एक बार इस तरीके से पालक की सब्ज़ी ज़रूर बनाना, आपको बेहद पसंद आएगा। तो चलिए रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने 250 ग्राम पालक ली है, जिसको मैंने अच्छे तरीके से धो लिया है। तो अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हो तो थोड़ी सी पालक ज़्यादा लेना। पालक को मैंने इस तरीके से बारीक बारीक काट लिया है। तो अब हम पालक में आधी चम्मच नमक मिलाएंगे। नमक मिलाने से पालक एकदम सॉफ्ट हो जाएगी और पालक में जितना भी पानी है वो पानी बाहर निकल आएगा। तो नमक को पालक में अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर मैंने नमक पालक में अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब हम इसको ढककर 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखेंगे। 10 मिनट के बाद में हम चेक करेंगे और ढक्कन हटाएंगे। ये देखिए पालक ने कितना सारा पानी छोड़ दिया है। इसको हम चम्मच से ही इस तरीके से दबा दबा कर निकाल देंगे। हाथ से निचोड़ने की ज़रूरत नहीं है। इसी तरीके से चम्मच से धीरे धीरे से निचोड़ के साइड में कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने सारी पालक में से पानी निकाल लिया है और ये देखिए एक बाउल भरकर पानी निकल गया है पालक का। इस पानी का यूज़ आप पराठे के लिए आटा गूंदने में भी यूज़ कर सकते हो या फिर सब्जी में भी यूज़ कर सकते हो। अब हम इसमें कुछ पिसे हुए मसाले डालेंगे, जिसमें आधी चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच अजवाइन डालेंगे, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा या फिर जीरा पाउडर डालेंगे, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला पाउडर, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। अब हम इसमें फोर टेबल स्पून बेसन डालेंगे। तो बेसन आप थोड़ा-थोड़ा करके ही डालें, एकदम से ज़्यादा मत डालना। मैंने यहाँ पर फोर टेबल स्पून बेसन डाला है। अब हम इस मिक्सचर को अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पर हमें ज़्यादा गीला भी नहीं रखना है और एकदम टाइट भी नहीं रखना है। अगर आप चाहो तो इसमें हरा धनिया, हरी मिर्ची या फिर प्याज भी मिक्स कर सकते हो। यहाँ पर मैंने सिर्फ पिसे हुए मसाले मिक्स करे हैं। तो यहाँ पर हमने पालक, बेसन और सारे मसालों को अच्छे तरीके से मिक्स करके एक डव फॉर्म में बना लिया है। अब हम छोटी-छोटी सी बॉल बनाएंगे। ये देखिए, और ये बड़ी आसानी से बन जाएगी। तो यहाँ पर हमें ध्यान रखना है मिक्सचर को ज़्यादा टाइट भी नहीं रखना है और ज़्यादा गीला भी नहीं रखना है। तो यहाँ पर मैंने सारे मिश्रण की छोटी-छोटी सी बॉल बना ली है। ये देखिए, आप चाहो तो इसका शेप सिलेंड्रिकल आकार में भी दे सकते हो या फिर गोल भी दे सकते हो इस तरीके से। दूसरी तरफ गैस पर हमने कढ़ाई रखी है, जिसमें हम दो बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल को हम गर्म होने देंगे। अब हम इसमें कुछ खड़े मसाले डालेंगे। मसालों को ऑयल में अच्छे से फ्राई होने देंगे। अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ के बारीक कटे हुए प्याज डालेंगे। यहाँ पर हमें प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक पकाना है, इसलिए गैस की फ्लेम आप मीडियम रखना ताकि प्याज हमारे जल्दी से ब्राउन हो जाए। प्याज ब्राउन हो रहे हैं तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। मैंने यहाँ पर एक ग्राइंडिंग जार लिया है, जिसमें दो मीडियम साइज़ के टमाटर कटे हुए डाले हैं। अब हम इसमें सात आठ लहसुन की कली डालेंगे, दो इंच अदरक का टुकड़ा डालेंगे, एक हरी मिर्च डालेंगे, जार का ढक्कन लगाएंगे और एकदम फाइन पेस्ट बना लेंगे।
ये देखिए, यहाँ पर हमने पेस्ट बना लिया है। दूसरी तरफ प्याज भी हमारे अच्छे से ब्राउन हो गए हैं। ये देखिए, बिल्कुल इस तरीके से होना चाहिए प्याज ब्राउन। तो अब हम इसमें आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे। कश्मीरी लाल मिर्च डालने से सब्जी में अच्छा सा कलर आ जाता है और ये तीखी कम लगती है। अब हमने जो पेस्ट बना के रखा है वो डाल देंगे। पेस्ट को प्याज के साथ में अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। नमक डालने से प्याज टमाटर जल्दी से गलने लग जाएंगे। तो मसाले को अच्छे से मिक्स कर देंगे। ढककर तीन चार मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाएंगे। तीन चार मिनट के बाद में ढक्कन हटाएंगे और ये देखिए मसाले में से ऑयल सेपरेट होने लगा है, पानी एकदम ख़त्म होने लगा है। चम्मच से अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हम इसमें एक टेबल स्पून धनिया पाउडर डालेंगे, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। इन सबको हम मसाले के साथ में अच्छे से मिक्स कर देंगे। गैस की फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है। तो चम्मच से अच्छे से हमने मिक्स कर दिया है। अब हम इसमें एक कप भरकर पानी डालेंगे ताकि जो हमने पिसे हुए मसाले डाले हैं वो भी अच्छी तरीके से पक जाए। तो यहाँ पर हमने मिक्स कर दिया है। अब हम ढक्कन लगा देंगे और मसाला सीज रहा है तब तक हम दूसरी तैयारी करते हैं। गैस पर हमने एक पैन रखा है जिसमें हम एक चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल को गर्म होने देंगे। अब हम पालक बेसन की जो टिक्की बना के रखी है वो एक एक करके रख देंगे। गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम पर ही हमें इनको अच्छे से फ्राई करना है। आप चाहो तो इन बॉल को डीप फ्राई भी कर सकते हो ऑयल में। मैं यहाँ पर शैलो फ्राई कर रही हूँ। और जब इन टिक्की पर एक तरफ गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए तब हम इनको चम्मच से धीरे धीरे दूसरी तरफ पलटा देंगे। तो यहाँ पर मैंने सारी टिक्की को दूसरी तरफ पलटा दिया है। दूसरी तरफ भी इसी तरीके का गोल्डन ब्राउन कलर आना चाहिए। और ये देखिए सारी टिक्की दोनों तरफ से अच्छे तरीके से फ्राई हो गई है। अब हम इनको बाहर निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने सारी टिक्की को अच्छे से फ्राई कर लिया है। आप चाहो तो इसको स्नैक्स के रूप में भी खा सकते हो, ये बहुत ही टेस्टी लगती है। ये देखिए। और दूसरी तरफ हमारा मसाला भी बहुत अच्छे तरीके से पक गया है। चम्मच से अच्छे से मिक्स कर देंगे। मसाले का अच्छे से सीजना बहुत ही ज़रूरी है, तभी सब्ज़ी टेस्टी लगती है। अब हम इसमें एक गिलास पानी डालेंगे। गैस की फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है। हम थोड़ी सी रस्से वाली सब्ज़ी बना रहे हैं, इसलिए मैं यहाँ पर एक गिलास पानी डाल रही हूँ। और जब ये ग्रेवी उबलने लगे तब हम इसमें आधी चम्मच कसूरी मेथी डालेंगे, आधी चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे और इन दोनों को हम मसाले में अच्छे से मिक्स कर देंगे। गैस की फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है। अब हम इसको ढककर दो तीन मिनट के लिए अच्छे से ग्रेवी को उबलने देंगे और दो तीन मिनट के बाद में ढक्कन हटाएंगे। ये देखिए ग्रेवी अच्छे से उबल गई है। तो ग्रेवी की कंसिस्टेंसी बिल्कुल इसी तरीके की होना चाहिए। अब हम इसमें जो हमने पालक बेसन की टिक्कियाँ बनाई है वो डाल देंगे। इसे हम चम्मच से अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब हमें इसको ज़्यादा देर तक नहीं पकाना है, सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए ढककर इसको हम पकाएंगे। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा ऊपर से हरा धनिया भी डाल देती हूँ, उसे भी अच्छे से मिक्स कर देती हूँ।
तो यहाँ पर हमने मिक्स कर दिया है। अब हम इसको ढक देते हैं और सिर्फ दो से तीन मिनट के लिए इसको पकने देंगे। दो तीन मिनट के बाद में ढक्कन हटाएंगे। ये देखिए सब्जी हमारी बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। अब हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे। तो दोस्तों यहाँ पर सब्जी हमारी बनकर तैयार हो गई है। अगर आप चाहो तो ये लास्ट वाली प्रोसेस कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने एक सर्विंग बाउल में सब्जी निकाल दी है। एक बड़ी चम्मच में एक टेबल स्पून घी गरम किया है, जिसमें पाँच छः बारीक कटी हुई लहसुन डालेंगे, एक सूखी लाल मिर्च डालेंगे। यहाँ पर हमें लहसुन को ज़्यादा डार्क ब्राउन नहीं करना है और जब लहसुन हल्के हल्के से ब्राउन होने लगे तब हम एक चौथाई चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे और अच्छे से मिक्स करके उसको सब्जी के ऊपर स्प्रेड कर देंगे। तो दोस्तों रेसिपी अच्छी लगी हो तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ।